हेलो, नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने study channel study 24 official and news 48 express में। तो साथियों, जैसा आपने थंबनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। इससे पहले आपको बताना चाहता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे दूसरे चैनल का लिंक है जिसपे आपको free notes, daily current affairs and PDF में आपको नोट्स, मॉक टेस्ट वगैरह आपको फ्री कराए जाएंगे। तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और नोट्स लेते रहें। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो साथी जिन्होंने पहले मैसेजेस किए थे, किसी कारणवश उनको नोट्स नहीं मिल पाए थे, उनको नोट्स मिलने स्टार्ट हो गए हैं। तो एक दो दिन में सभी साथियों को नोट्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसके बाद साथियों मैं बताना चाहता हूं, जैसा हम देखते आ रहे हैं कि हमारे देश के अंदर राजनीति शिक्षकों का शोषण करती आ रही है। ये आप बिल्कुल इस चीज से अपरिचित नहीं होंगे, यही होता आ रहा है। कभी गेस्ट टीचर लगाए जाते हैं, कभी कुछ होता है, तो ऐसी ही घटना देखने को मिल रही है। तो साथियों, जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि सक्षम जो शिक्षक लगाए जा रहे हैं हरियाणा के अंदर, तो उसके विरोध में अभी विरोध में संघ ने सीएम को ज्ञापन भेजा है। मतलब उसके विरोध स्टार्ट हो चुका है कि ये शिक्षक नहीं लगने चाहिए, सक्षम के तहत शिक्षक नहीं लगने चाहिए। जो शिक्षक लगे वो कैसे लगे, परमानेंट लगे, क्योंकि अगर जिन्होंने एस्टेट कर रखा है उनको आठ दस हजार की आप जॉब दे रहे हैं तो ये कहां का न्याय है। क्योंकि साथियों आपको बता दूं, एस्टेट जिनकी वैलिडिटी खत्म होने वाली है, और हालांकि दो साल बढ़ा दी गई थी वैलिडिटी, लेकिन आपको ये बात ध्यान होगी कि कितने साल हो गए Vacancies निकले, और खासतौर तौर पे हम बात करें PRT की Vacancies निकले, तो गवर्नमेंट को इस चीज पे ध्यान देना चाहिए कि जो शिक्षक हैं उनके भविष्य के साथ ऐसा ना किया जाए। कुछ ना कुछ देखो, मैं समझ रहा हूं कि स्कूलों की संख्या कम हो रही है, लेकिन उसमें कुछ, कुछ ना कुछ स्ट्रिक्ट रूल लेने चाहिए। जैसे गवर्नमेंट तो बड़े लेवल पे कुछ ना कुछ एक्शन ले रही है बड़े बड़े, तो ऐसे ही छोटे लेवल पे भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। और इसके बाद आपको बताना चाहता हूं, जो जेबीटी एस्टेट पास एसोसिएशन है उसके प्रदेश अध्यक्ष राजेश पाल जी ने भी पहले भी विरोध दर्ज कराया अपना, और उन्होंने भी शिक्षा मंत्री से मुलाकात करी। तो ऐसे विरोध होता दिख रहा है। तो आप लोग भी अपना कमेंट करके जरूर बताएं कि आप क्या चाहते हैं, क्या ये सक्षम के तहत शिक्षक लगने जायज है या गलत है, क्योंकि अब विरोध बढ़ता जा रहा है और शायद इसमें कुछ ना कुछ अड़चन आ जाए। तो यही अपडेट थी। जय हिंद।